नमस्ते दोस्तों, आज मेरे चैनल में SOMVATI AMAVASYA के बारे में मैं कुछ जानकारी आप सबको दूंगा। सबसे पहले आप सबसे अनुरोध है कि आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। SOMVATI AMAVASYA, अमावस्या तिथि हर महीने में एक बार आता है। हर महीने में अमावस्या जब तिथि आता है, हर एक तिथि का एक नाम होता है। हर महीने के अमावस्या का भी एक नाम है। पर जब कुछ तिथियां दिन के हिसाब से संयोग बनाता है दिन के साथ, तब एक और नाम जुड़ जाता है। जैसे महीना कुछ भी हो, अगर दिन जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार ऐसे दिन के साथ अगर तिथियां मिले तो एक नया नाम पड़ता है। जैसे सोमवार को अगर मतलब मंडे, सोमवार को अगर अमावस्या तिथि पड़े तो उसे SOMVATI AMAVASYA कहा जाता है। और ये SOMVATI AMAVASYA बहुत ही शक्तिशाली, प्रभावशाली और सुख समृद्धि से भर देने वाला तिथि माना जाता है। कुछ लोग तो इसे मोक्ष देने वाला भी तिथि मानते हैं। वैसे तो कई अमावस्या और दूसरे योग साल भर मिलते रहते हैं, पर SOMVATI AMAVASYA एक उनमें से दुर्लभ योग है। SOMVATI AMAVASYA पर अगर कुछ पूजा पाठ और मंत्र जप किया जाए तो शास्त्र अनुसार बहुत ही चमत्कारी फल भक्तों को मिलता है। सबसे पहले आप सबको बोल दूं कि SOMVATI AMAVASYA के दिन वेजिटेरियन मतलब आप सबको सा, सादा खाना ही खाना है और सात्विक रहना है, क्योंकि इस दिन शिव जी का विशेष तरीके से और विशेष रूप से पूजा किया जाता है। इसलिए माना जाता है इस दिन अगर फलाहार या फिर सात्विक भोजन किया जाए तो शिव जी बहुत प्रसन्न रहते हैं। चलिए अब पूजा के बारे में कुछ बता देता हूँ। सबसे पहले अगर आप उपवास रख सकते हैं तो सबसे बेहतर होगा आप ब्रह्म मुहूर्त से ही उपवास रखना शुरू कर दीजिए, या फिर अगर आपको काम पे जाना होता है तो आप शाम को भी पूजा कर सकते हैं। वैसे तो दिन भर शिव जी का पूजा किया जा सकता है। सबसे पहले दूध से या पंचामृत से अभिषेक कीजिए।
इस दिन दूध से या पंचामृत से अगर आप शिव जी का अभिषेक करते हैं तो आप सबको विशेष सुख और शांति का अनुभूति और फल भी मिलता है, क्योंकि अमावस्या के दिन चंद्र डाउन रहता है, चंद्र अस्त रहता है। इसलिए कोई अगर सोमवार के दिन अमावस्या अमावस्या पर दूध से शिवलिंग का अभिषेक करता है, धारा के तौर पे जैसे जल धारा गिरता है, वैसे ही अगर दूध से अभिषेक किया जाए या फिर पंचामृत से भी अभिषेक किया जाए तो उस वक्त भक्त का चंद्र बहुत ही मजबूत होता है। अगर आपके जन्म कुंडली में या फिर अगर आपको कुंडली देखना नहीं आता है, कोई ज्योतिषी ने कहा है कि आपका चंद्र अस्त है, पीड़ित है, डाउन है, वैसे तो आप जिनको ज्योतिषीय के बारे में कुछ पता भी नहीं, उन सबको एक एग्जाम्पल देता हूँ। अगर आप डिप्रेशन में हो या फिर अनिद्रा में हो या फिर हमेशा आपका मन चंचल रहता है, पढ़ाई में मन नहीं लगता है, हमेशा एक डर बना रहता है, परिवार में अशांति है, नींद नहीं आता है, ऐसे अगर जैसे आपका माता का अगर शरीर स्वस्थ ना हो, ऐसे तरह के अगर प्रॉब्लम्स है तो आप सब समझ जाइए कि आप सबका चंद्र डाउन है। इसलिए आप सबको चंद्र को मजबूत हमेशा बनाए रखना चाहिए, क्योंकि चंद्र हमारे मन का कारक ग्रह है और माता से भी संबंध रखता है। इसलिए अगर कोई जातक का जातिका का चंद्र डाउन है तो वो हमेशा डिप्रेशन में रहता है और उसके माँ का भी शरीर हमेशा अस्वस्थ रहता है। कई बार तो देखा गया है कुछ सर्दी, जुकाम इस तरह का बीमारी इन लोगों को ज़्यादा होता है, क्योंकि इन सब का चंद्र डाउन रहता है। इसलिए हर सोमवार को या फिर हर अमावस्या को या फिर ऐसा चमत्कार योग अगर बन जाए, जैसे SOMVATI AMAVASYA पर अगर अपने नाम गोत्र से, नाम गोत्र कह के अगर आप दूध से अभिषेक करते हो शिवलिंग का, तो बहुत ही चमत्कारी फल आप सबको मिलता है। और ये करना पड़ेगा आपको शाम के वक्त, ठीक है। मंत्र आप सबको बता दूं, ये बहुत ही चमत्कारी मंत्र है, आप सब नोट कर लीजिए। ओम चंद्रमसे नमः या फिर ओम चंद्रशेखराय नमः। अगर आप सबका चंद्र बहुत डाउन है, आप सब इस उपाय को करने के बाद खुद महसूस कर सकते हो कि चंद्र आपका कितना मजबूत बन रहा है। कैसे? आपका मनोबल जो है, मनोबल जो इतने दिनों से गिरा हुआ था वो बहुत ही मजबूत होगा। अगर ठंड जैसे कोल्ड, कफ, इन सब की अगर बीमारी हो, सर्दी ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा लगती हो तो उससे भी राहत मिलेगा और पारिवारिक शांति, मन का शांति, एकाग्र बहुत ही बढ़ेगा। इसलिए ओम चंद्रशेखराय नमः, ओम चंद्रशेखराय नमः इस मंत्र को जाप करते हुए शिवलिंग पर पंचामृत या दूध से अभिषेक कीजिए। नाम गोत्र कह के एक बेलपत्र चंदन लगा हुआ शिव जी पर अर्पित कीजिए। पर हाँ, बेलपत्र कभी भी टूटा फूटा नहीं होना चाहिए, एकदम साबुत, मतलब एकदम स्वच्छ और क्लीन होना चाहिए। कभी किसी भी तरह का सा टूटा हुआ या फिर दाग लगा हुआ नहीं होना चाहिए। चंदन लगा के अर्पित कीजिए। ओम चंद्रमसे नमः या फिर ओम नमः शिवाय नमः या फिर ओम चंद्रशेखराय नमः। फिर 28 टाइम अट्ठासी बार ओम चंद्रमसे नमः इस मंत्र का जाप कीजिए। यह चंद्र का मंत्र है। फिर ओम चंद्रशेखराय नमः जितनी बार हो सके आप इस मंत्र का जाप कीजिए, ठीक है। और बेलपत्र चढ़ाइए और चंदन का लेप जरूर शिवलिंग पर कीजिए। चंदन का लेप करने से या चंदन का टीका लगाने से शिव जी बहुत प्रसन्न रहते हैं और खुद के ऊपर भी चंद्र मजबूत बनाने के लिए चंदन का टीका अपने ललाट पे जरूर लगाइए। अपने ललाट पे मतलब अपने दो जो आईब्रो है उसके मिडिल पे या फिर पूरे ललाट पे, मतलब अपने कपाल पे लेप कीजिए। जो अपने कान के जो लब्स है जहाँ पे रिंग पहनते हैं वहाँ भी चंदन का टीका कीजिए। कान के पीछे भी आप चंदन का टीका करेंगे तो मन शांत रहता है, चंद्र शांत रहता है, चंद्र अच्छा रहता है। रोज शाम को हाथ, मुंह, पैर ठंडे पानी से धो के अपने माता के पैरों को स्पर्श कीजिए। इससे चंद्र तत्कालीन मजबूत बन जाता है। जो अपने माता से प्यार करता है उसका चंद्र हमेशा बलवान रहता है और उस समय ही मजबूती पे चढ़ने लगता है। और शिवलिंग पे अर्पण कीजिए चंदन। खुद भी सोने से पहले अगर चंदन का टीका करके आप सोने जाते हो, इससे नकारात्मक सोच से, दुस्सपने से और जो डिप्रेशन और अनिद्रा है, इससे आप सबको मुक्ति मिलती है और प्लेनेट जो आपके सभी ग्रह इससे मजबूत बनते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ इस लिंक को, इस इस ऑडियो को आप शेयर कीजिए। ये ज्योतिषीय टिप्स आप सब फॉलो कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आगे जाके भी मैं इन तरी, इस तरीके का जो अनोखा तत्व है, ज्योतिषीय और शास्त्रीय जो टिप्स है, मैं आप सबके लिए ला सकूं। हर हर महादेव। अब सब खुश रहिए, शांति से रहिए, आबाद रहिए।